STUDY TIPS पर। आशा करता हूं कि आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों, आज है पच्चीस मई दो हज़ार इक्कीस और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूं। तो चलते हैं अपने सेशन की तरफ। दोस्तों दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ डे किस दिन मनाया जाता है? तो कॉमनवेल्थ डे मनाया जाता है दोस्तों चौबीस मई को मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या रही है कॉमनवेल्थ डे की? इस बार की थीम रही है delivering the delivering a common future. चौबीस मई को मनाया जाता है, चौबीस मई को कॉमनवेल्थ डे मनाया जाता है और इस बार की थीम रही है डिलीवरिंग अ कॉमन फ्यूचर। तो दोस्तों बात आती है अगर इंपॉर्टेंट डेज की, तो मैं आप लोगों के, के सामने मई मंथ के सारे इंपॉर्टेंट डेज को एक बार कवर करता हूं दोस्तों। तो जो एक मई को मनाया गया था इंटरनेशनल लेबर डे, और उसी दिन मनाया गया था दोस्तों महाराष्ट्र डे। ठीक है दोस्तों, अगला है दो मई को, तो दो मई को वर्ल्ड लाफ्टर डे मनाया गया था, यानी कि विश्व हास्य दिवस। ठीक है दोस्तों, तीन मई को मनाया गया था प्रेस फ्रीडम डे। चार मई को मनाया गया था coal miners day, international fire fighters day. ठीक है, और वर्ल्ड अस्थमा डे भी इस बार चार मई को ही मनाया गया था। लेकिन अगर आपसे पूछे कि वर्ल्ड अस्थमा डे ऐसे इन जनरल कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है मई मंथ के फर्स्ट ट्यूसडे को वर्ल्ड अस्थमा डे मनाया जाता है। दोस्तों बात आती है सात मई की, तो वर्ल्ड एथलेटिक्स डे और रविंद्रनाथ टैगोर जयंती सात मई को मनाई गई है। आठ मई दो आठ मई को क्या मनाया जाता है दोस्तों? तो वर्ल्ड रेड क्रॉस डे और वर्ल्ड थैलेसेमिया डे आठ मई को मनाया जाता है। बात आती है ग्यारह मई की, तो नेशनल टेक्नोलॉजी डे ग्यारह मई को मनाया जाता है दोस्तों। बारह मई को इंटरनेशनल नर्सेज डे, पंद्रह मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज यानी कि परिवारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। सत्रह मई को मनाया जाता है world telecommunication day, world hypertension day. अठारह मई को मनाया जाता है वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे और इंटरनेशनल म्यूजियम डे। ठीक है दोस्तों, इक्कीस मई को मनाया जाता है नेशनल एंटी टेररिज्म डे और नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे, जो कि इस बार इक्कीस मई को मनाया गया था। लेकिन ये जो मनाया जाता है मई मंथ के थर्ड फ्राइडे को, यानी कि मई मंथ के थर्ड फ्राइडे को मनाया जाता है नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे। ठीक है, और बाईस मई को मनाया जाता है international day for bio biological diversity, जिसके बारे में हमने चर्चा किया था। तो दोस्तों ये रहा मई मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट डेज। आप लोगों को डेज डेली वाइज पे एक बार केवल एक बार करके पी डी एफ से देख लेना है और यहाँ पर रिवीजन कर लेना है। फिर तेईस मई को क्या मनाया गया था दोस्तों? तो तेईस मई को हम लोगों ने देखा था वर्ल्ड टर्टल डे और अंत तिब्बत की अंतर्राष्ट्रीय मुक्ति दिवस मनाया गया था दोस्तों। और चौबीस मई को हमने बात किया कि चौबीस मई को मनाया गया कॉमनवेल्थ डे, ठीक है दोस्तों। और इसकी थीम क्या रही है हम लोगों ने इस पर चर्चा किया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए डॉक्टर श्री कुमार बनर्जी, डॉक्टर श्री कुमार बनर्जी जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये क्या रिपोर्टर थे, सिंगर थे, साइंटिस्ट थे या फिर एक इंजीनियर थे? तो दोस्तों ये एक इंजीनियर थे, एक मेटालर्जिकल इंजीनियर थे, ठीक है दोस्तों। यहाँ देखिए कि जो श्री कुमार बनर्जी था एक थे एक इंडियन मेटालर्जिकल इंजीनियर थे दोस्तों। और ये जो थे डायरेक्टर भी रह चुके हैं भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर भी रह चुके हैं तीस अप्रैल दो हज़ार चार से उन्नीस मई तक, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखते हैं कि, कि इनका ये कब इनका डेथ कब हुआ, तो तेईस मई दो हज़ार इक्कीस को इनका डेथ हुआ है दोस्तों। तो याद रहेगा कि श्री कुमार बनर्जी जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह थे एक इंजीनियर, एक मेटालर्जिकल इंजीनियर थे दोस्तों। यहाँ वो दिख रहे हैं और ये बार्क मतलब भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर भी रह चुके हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के सी ई ओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है राजेश बंसल, यानी कि राजेश बंसल जी को रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया गया है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बी डब्ल्यू एफ काउंसिल के सदस्य के रूप में किस भारतीय को निर्वाचित किया है? तो दोस्तों बी डब्ल्यू एफ यानी कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन काउंसिल के सदस्य के रूप में हेमंत बिस्व शर्मा को निर्वाचित किया गया है। तो दोस्तों ये जो हेमंत बिस्व शर्मा हैं ये अभी असम के मुख्यमंत्री के रूप में भी इन्होंने शपथ ग्रहण किया है दोस्तों। और ये जो थे बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के भी प्रेसिडेंट हैं। ये जो हैं बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ प्रेसिडेंट के भी इंडिया के भी प्रेसिडेंट हैं दोस्तों। और इनको अभी निर्वाचित किया गया है बी डब्ल्यू एफ काउंसिल के सदस्य के रूप में और तैंतीस सदस्यों में से इन्हें चुना गया था दोस्तों। बात आती है बी डब्ल्यू एफ की, तो बी डब्ल्यू एफ का जो हेडक्वार्टर है वो है कुआलालंपुर मलेशिया में। इसका फाउंडेशन हुआ था पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस को, ठीक है दोस्तों, पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस को। प्रेसिडेंट यहाँ के कौन है? तो पॉल एरिक होयर लार्सेन, ठीक है। और मेंबर, इसके मेंबर कंट्री कितने हैं? तो अभी इसके मेंबर हैं एक सौ चौरानवे, ठीक है दोस्तों, इसके मेंबर हैं एक सौ चौरानवे कंट्रीज। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो ventilation system ventilation system for P P E kit, यानी कि पी पी ई किट में ही वेंटिलेशन की व्यवस्था का जो इजाद किया गया है, जो खोज किया गया है, वो किस स्टूडेंट, भारतीय स्टूडेंट के द्वारा किया गया है? तो ये है निहाल सिंह दोस्तों। ये एक कॉलेज के स्टूडेंट है जे जो कि मुंबई से मुंबई से बिलोंग करते हैं, निहाल सिंह, जिन्होंने की ventilation system for P P E kit क्या पी पी ई किट का को बनाया है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर।
स्टेट ऑफ वर्किंग इंडिया दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, स्टेट ऑफ वर्किंग इंडिया दो हज़ार इक्कीस one year of COVID nineteen report के अनुसार भारत में वर्कर्स की औसत मासिक आय में कितने प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली है? तो दोस्तों सत्रह परसेंट की गिरावट देखने को मिली है, सत्रह परसेंट की गिरावट देखने को मिली है वर्कर्स के जो मासिक आय होते हैं दोस्तों उसमें। हम लोगों ने देखा है कि अभी जो हमारा देश है वो कोविड नाइन्टीन से लगभग दो सालों से जूझ रहा है और इसमें बहुत सारे बहुत सारे लोगों को जान और माल की क्षति उठानी पड़ी है। तो अभी हमारे देश का समय अच्छा नहीं चल रहा है दोस्तों। और इसमें जो अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की जाती है, स्टेट ऑफ वर्किंग इंडिया दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस वाली जो रिपोर्ट जारी की गई है, इसमें वर्कर्स की औसत आय देखने को मिली है कि सत्रह परसेंट गिर गई है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। संजीवनी परियोजना जारी करने वाला राज्य कौन है? तो संजीवनी परियोजना को जारी करने वाला राज्य है दोस्तों हरियाणा। जैसा कि आप मैप में देख सकते हैं ये हरियाणा वाला पार्ट है। आपको मैं डेली वाइज पर कुछ सारे फैक्ट को, ऑप्शन से रिलेटेड सारे फैक्ट को करवाता हूँ, ठीक है दोस्तों। आपको ये फैक्ट्स याद रखने हैं। ये मैप में रहा हरियाणा, आपको ये ध्यान रखना है, ये हरियाणा वाला पार्ट है और हरियाणा का कैपिटल चंडीगढ़ है और पंजाब का भी कैपिटल चंडीगढ़ है दोस्तों। बात करते हैं हरियाणा की, तो हरियाणा का जो गवर्नर है यानी कि राज्यपाल, वो है सत्यदेव नारायण आर्य। हम आप लोगों को डेली हर एक राज्य से रिलेटेड सी एम, गवर्नर, जो कंट्री आता है उसके करेंसी, कैपिटल को भी कराते जाते हैं, जिससे आपका स्टैटिक पोर्शन वाला कोई क्वेश्चन भी ना छूट पाए। तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है दोस्तों? यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं Manohar Lal Khattar, Manohar Lal Khattar. Deputy chief minister कौन है? तो दुष्यंत चौटाला, दुष्यंत चौटाला है दोस्तों। और बात आती है कि यहाँ का जो लेजिस्लेचर है वो यूनिकैमरल है या फिर बाइकैमरल। तो दोस्तों यहाँ के लेजिस्लेचर यूनिकैमरल है, ठीक है, एक सदनीय है, यानी कि यहाँ पर केवल विधानसभा है और विधानसभा में सीटों की संख्या यहाँ पर कितनी है? तो नब्बे सीट्स है दोस्तों। बात आती है कि यहाँ पर राज्यसभा की सीट कितनी है, तो पाँच सीट है और लोकसभा की सीट कितने हैं दोस्तों? दस। राज्यसभा के पाँच और लोकसभा के दस, नब्बे सीट है विधानसभा के। यहाँ के जो राज्यपाल और चीफ मिनिस्टर के बारे में भी हम लोगों ने देख लिया। बात आती है पंजाब की, तो पंजाब के जो सी एम है वो है कैप्टन अमरिंदर सिंह, कैप्टन अमरिंदर सिंह। और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर गवर्नर है दोस्तों वो है B P Singh Badnore, B P Singh Badnore. बात आती है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के सी एम हैं योगी आदित्यनाथ जी और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं आनंदीबेन पटेल। बात आती है महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र के सी एम हैं उद्धव ठाकरे जी और यहाँ के जो गवर्नर हैं भगत कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Covid nineteen antibody cocktail dose किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया है? कोविड नाइनटीन एंटीबॉडी कॉकटेल, ठीक है दोस्तों, तो ये जो है ये किया गया है सिप्ला कंपनी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। सिप्ला कंपनी एक मेडिसिन वाली फार्मास्यूटिकल कंपनी है दोस्तों, तो ये इसके द्वारा एंटीबॉडी कॉकटेल डोज लॉन्च किया गया है दोस्तों। इसका कीमत जो है ये बहुत ही ज़्यादा है दोस्तों, लगभग साठ हज़ार रुपया पर डोज इसका कीमत है दोस्तों। और एक किट में दो डोज होता है, यानी कि एक लाख बीस हज़ार आपको एक किट का पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। और आई ये जो सिप्ला के जो सी ई ओ है वो है उमंग बोहरा, ठीक है। सिप्ला के सी ई ओ है उमंग बोहरा। इसके फाउंडर कौन थे? ख्वाजा अब्दुल हमीद, ठीक है, ख्वाजा अब्दुल हमीद। ये उन्नीस सौ पैंतीस में, ये बहुत पुरानी कंपनी है दोस्तों, उन्नीस सौ पैंतीस में बनाई गई कंपनी है सिप्ला। और यहाँ ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में। सिप्ला का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। बात आता है आई सी एम आर की, तो ये एक गवर्नमेंट बॉडी है दोस्तों और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के जो सी ई ओ हैं दोस्तों वो है अदार पूनावाला। और इसके जो इसका जो फाउंडर थे इसके बारे में हम लोग डेली चर्चा करते हैं। वैसे ही डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी के जो सी ई ओ हैं जी, जो इनका फाउंडर है दोस्तों, यह है अल्लम कंजी रेड्डी, ठीक है दोस्तों, ठीक है। और ये जो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी न्यूज में इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर रसिया के द्वारा बनाया गया Covid nineteen vaccine Sputnik V का प्रोडक्शन यहीं पर होने वाला है, जिसका डोज का संख्या आठ सौ पचास मिलियन लगभग है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया बात, हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जी ट्वेंटी समिट की मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी? तो जी ट्वेंटी समिट की मेजबानी की जाएगी दोस्तों इटली के द्वारा, ठीक है। और बात आती है कि जी ट्वेंटी जो है, जी ट्वेंटी की मेजबानी इटली के द्वारा की जाएगी। तो जी ट्वेंटी का फाउंडेशन मतलब ये कब बना था? तो छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को जी ट्वेंटी का फॉर्मेशन हुआ है, छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे। ये सब आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है। छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को जी ट्वेंटी का क्या हुआ था? फॉर्मेशन हुआ था। और अभी जो जी ट्वेंटी के चेयरमैन है दोस्तों वो है मारियो द्रागी। की है कौन है? मारियो द्रागी। दोस्तों बात आती है इटली की, तो इटली के जो ये क्या बोलते हैं कि इटली के जो कैपिटल है वो है रोम। और यहाँ का जो करेंसी चलता है दोस्तों वो है लाइरा, ठीक है, लाइरा या लीरा बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। और यहाँ के जो पी एम है वो है मारियो द्रागी, जो कि जी ट्वेंटी के भी चेयरमैन है दोस्तों। और अगर बात आती है कि यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है, तो प्रेसिडेंट है सर्गियो माटारेला, सर्गियो सर्गियो माटारेला, ठीक है दोस्तों। तो इटली के बारे में हमको इतनी जानकारी रखनी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। टेम्पलटन पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से किसे सम्मानित किया गया है? तो टेम्पलटन पुरस्कार को जेन गुडबॉल, जेन गुडबॉल एक नेचुरलिस्ट है, मतलब यानी कि ये एक पर्यावरणविद है दोस्तों। तो इनको क्या किया गया है, दो हज़ार इक्कीस के लिए टेम्पलटन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और ये जो टेम्पलटन पुरस्कार है दोस्तों, इसका जो शुरुआत हुआ था, इसको इस्टेब्लिशमेंट हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में जॉन मार्क टेम्पलटन। और ये जो टेम्पलटन पुरस्कार दिया जाता है जॉन मार्क फाउंडेशन के द्वारा ही दिया जाता है, जॉन मार्क फाउंडेशन के द्वारा। बात करते हैं कि जो टेम्पलटन पुरस्कार है इसका सबसे फर्स्ट विनर कौन था? तो इसकी सबसे फर्स्ट विनर इंडिया से हैं उन्नीस सौ तिहत्तर तिहत्तर में मदर टेरेसा। ठीक है दोस्तों, इसको किस लिए दिया गया था? तो रिलीजन के क्षेत्र में काम करने के लिए इसको टेम्पल्टन प्राइज दिया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर में मदर टेरेसा को। ये फर्स्ट विनर है। ठीक है दोस्तों, और ये जो जेन गुडवॉल है एक पर्यावरणविद है जो चिंपैंजी से रिलेटेड, ये चिंपैंजी की बहुत जानकार है दोस्तों। तो यहाँ दिख रहा होगा ये है जेन गुडवॉल और ये चिंपैंजी के साथ इस तरह से कन्वर्सेशन करते हुए, और ये चिंपैंजी को बहुत अच्छे से समझती है दोस्तों। बात आती है कि जो ये ब्रदर रोगर है और जो मार्सेलो ग्लेजर है ये भी टेम्पल्टन प्राइज से सम्मानित किए जा चुके हैं दोस्तों। तो इसके बारे में हम लोग अभी इतनी जानकारी लेना कोई आवश्यक नहीं है दोस्तों। चलिए आगे बात करते हैं कि जो ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति है Jeff Bezos. Bloomberg billionaire billionaires index दो हज़ार बीस इक्कीस का जो एक लिस्ट जारी किया गया है तो उसमें बताया गया है कि जेफ बेजोस जो है वो सब विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। ठीक है दोस्तों, और जेफ बेजोस जो है किस कंपनी के सी ई ओ हैं? तो अमेजन के सी ई ओ हैं दोस्तों जेफ बेजोस। दूसरे नंबर के अमीर व्यक्ति कौन है? एलॉन मस्क, ये भी यू एस से हैं और ये भी यू एस से हैं। ठीक है दोस्तों, एलॉन मस्क, और इसकी कंपनी का इनके कंपनी का नाम क्या है? स्पेस एक्स। ठीक है, और ये रॉकेट साइंस पर बेस्ड कंपनी है। ठीक है दोस्तों, बर्नार्ड आर्नॉल्ट तीसरे नंबर पर है और बिल गेट्स चौथे नंबर पर है तो जो माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन है। ठीक है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन बिल गेट्स ये चौथे नंबर पर है दोस्तों। और बात आती है कि विश्व में इंडियन का कितना स्थान है, तो तेरहवें नंबर पर मुकेश अंबानी है और चौदहवें नंबर पर गौतम अडानी है। ठीक है दोस्तों, और तेरे जो मुकेश अंबानी है वो इंडिया में फर्स्ट रैंक पर है और सेकेंड रैंक पर इंडिया में गौतम अडानी है दोस्तों। बात करते हैं कि एशिया में भी, तो एशिया में भी गौतम अडानी जो है चाइना के एक एंटरप्रेन्योर से आगे बढ़ चुके हैं दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो हम लोग अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट बुक्स के, और ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, नेहरू तिब्बत एंड चाइना, तो इस ये जो बुक है इसके जो ऑथर है दोस्तों वह है अवतार सिंह भसीन। ठीक है, अवतार सिंह भसीन। फिर उसके बाद आता है India and Asian geopolitics, वो उसके जो ऑथर हैं वो है शिवशंकर मेनन। बात आती है कर्म योद्धा ग्रंथ, तो इस बुक का जो जो लिखा गया है इस बुक को किसके द्वारा लिखा गया है दोस्तों? अमित शाह जी के द्वारा। बात आती है इवान ओजोन्स जो कि एक ऑथर हैं, ये किस ये किस इसने कौन सी बुक लिखी है दोस्तों? तो इवान ओसनोस ने लिखे हैं Joe Biden American Dreamer. American Dreamer book को किसने लिखा है? इवान ओसोन्स ने, इवान ओसोन्स ने। तो यहाँ पर एक बुक है दोस्तों, Artificial Intelligence and the Future of Power Five Battle Grounds, ठीक है। तो इसके जो लेखक हैं वो है राजीव मल्होत्रा, ठीक है दोस्तों, राजीव मल्होत्रा। बात आती है the Green Queens of India a Nation of Pride, the Green Queens of India a Nation of Pride, इसके जो लेखक हैं दोस्तों ये है प्रकाश जावड़ेकर साहब। और आपको बताना है कि प्रकाश जावड़ेकर अभी हमारे कौन से मंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री हैं दोस्तों प्रकाश जावड़ेकर साहब। तो ये रही आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs. हम लोग मिलेंगे कल किस अगले नेक्स्ट एपिसोड में नए current affairs के साथ, नए दिन की शुरुआत करेंगे नए current affairs के साथ। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस पर कमेंट करें और लाइक करें दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के लिए सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन करा रहा है। आप हमारे वीडियोज, आप हमारे चैनल को विजिट करके इसमें देख सकते हैं। अगर आपको इस इस current affairs के वीडियो का पी डी एफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम लिंक ज्वाइन करना होगा हम लोगों के चैनल का। तो आपको टेलीग्राम लिंक का जो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप वहां से पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं कल, अलविदा दोस्तों।